वेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल देखी फ्रेंड्स मैंने आज ये पुरानी साडियों और जुन्नियों से कत्रन से सलवार सूट से ये चौकोर पैरदान बनाया है अगर आपको पसंद आए तो प्लीज मेरे चांड को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और आम कम पंदे डाल सकते हैं मैंने ये 36 पंदे का बनाया है तो चलो इसे स्टार्ट करते हैं चाकोरफंदे के लिए फ्रेंट्स मैंने 12 पंदे डाले हैं और आप जब बड़ा बनाएंगे तो कम से주는 40 पंदे डालाइएं तब यह आपका आराम से डालने के लिए पैरदान हो जाएगा तो法 देखें मैंने 12 पंदे डाले एक रो उल्टी बना लिए अब देखी फ्रंट से एक फंदा उता रहेंगे दागा आगे लाएंगे और हम उल्टी उल्टी रो बना लेंगे और यह तो बहुत ही आसान है आप इसको बहुत ही जल्दी बना लेंगे और इससे सरल आपको कोई भी डोर्मेट नहीं मिलेगा यह बहुत ही सारा लेंगे आप इसको बहुत ही जल्दी बना लेंगे तो देखिए इसको हम किस तरह से बना रहे हैं पहले हम उल्टे-उल्टे फंदे बुनते जाएंगे देखिए यह चौको डोर्मेट है देखिए फ्रंट्स देखिए मैं इसमें दो रो कंप्लीट कर ली है अब देखिए फ्रंट्स यहां से एक फंदा फिर उताराएंगे और दागा आगे लाएंगे फिर से मां उल्टो-ल्टे फंदे इस तरह से बुनेंगे और फ्रेंड्स हमें दोनों तरफ से एक एक फंदा उतारना है जब हम इस तरफ से आएंगे तब हमें यहां पे एक फंदा उतारना है फिर हम गूम के आएंगे तब भी हमें इसमें एक फंदा उतारना है हर वार एक एक फंदा किनारे का उतारना है क्योंकि उससे जो किनारे की साइड में वह चैन सी बनती हुई चलिए जाएगे अब हम उल्टी उल्टी रो इसमें बनाएंगे इस तरह से देखिए फंदे को इस तरह से लेंगे उतार के और दागा आगे लाएंगे अब उल्टी उल्टी रो फिर बनेंगे ऐसे ही हमें पूरा डोर्मेट चौकोर बनना है देखिए इस तरह से बनाते हुए इसको चलिएंगे आप देखिए फिर से यहां पर चैन सी बनती हुई जा रही है अब देखिए फिर से एक फंदा उता रहेंगे दागा आगे लाएंगे और यहीं से हम उल्टे-उल्टे फंदे फिर से बनेंगे यानि कि पूरा डोर में ठं उल्ट प्रेटे फंदों के साथ ही बुनेंगे इस तरह से बनाते विए जाएंगे और प्रेंट्स आपको पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और हमें कमेंट कीजिए मेरी वीडियो को सेर कीजिए और इसको बना के देखिए आप जरूर ब अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल को सेब कीजिए थैंक्यूर अगर इस तरह से बनता हुआ पूरा डूर में चले है इचाला याइगा